om Shanti. आज 23 जून 2021 के बाबा के महावाक्य हैं। मुरली का सार है, मीठे बच्चे, याद से आत्मा का किचड़ा निकालते जाओ। आत्मा जब बिल्कुल पावन बने तब घर चल सके। याद से आत्मा का किचड़ा निकालते जाओ, आत्मा जब बिल्कुल पावन बने तब घर चल सके। मुरली का प्रश्न है, इस अंतिम जन्म में बाप के किस डायरेक्शन को पालन करने में ही बच्चों का कल्याण है? इस अंतिम जन्म में बाप के किस डायरेक्शन को पालन करने में ही बच्चों का कल्याण है? उत्तर है, बाबा कहते, मीठे बच्चे, इस अंतिम जन्म में बाप से पूरा वर्षा ले लो, बुद्धि को बाहर में भटकाओ मत, विष को छोड़ अमृत पियो। इस अंतिम जन्म में तुम्हें तिरसठ जन्मों की आदत को मिटाना है, इसलिए रात दिन मेहनत कर देही अभिमानी बनो। ओम शांति। शांति धाम विश्रामपुरी है। इस दुनिया से सब थके हुए हैं, चाहते हैं हम अपने सुखधाम में जाएं। ये दुनिया अच्छी नहीं लगती। स्वर्ग को देखते हैं तो नरक से दिल कैसे लगेगी? कहते हैं बाबा जल्दी करो, इस दुखधाम से हमें ले चलो। बाबा भी समझाते, ये तो चीची दुनिया है, इनका नाम डेविल वर्ल्ड नरक है। ये कोई अच्छा अक्षर है क्या? कहाँ डेटी वर्ल्ड, कहाँ डेविल वर्ल्ड। इस डेविल वर्ल्ड में सब तंग हो गए हैं, परंतु वापस कोई जा नहीं सकते हैं। तमो प्रधानता की खाद पड़ी हुई है, वह खाद आत्मा से निकले उसके लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं। जो अच्छे पुरुषार्थी हैं उनकी अवस्था पिछाड़ी में अच्छी हो जाएगी। ये पुरानी दुनिया तो खलास हो जाएगी। अब जो बाकी रोज़ थोड़े हैं, जब तक बाप आकर वापस ना ले जाए तब तक कोई वापस जा नहीं सकते हैं। दुनिया में तो दुख है ना, घर में भी कोई ना कोई दुख रहता है। तुम बच्चों की दिल में है, बाबा हमें दुखों से छुड़ाने आए हैं। जो अच्छे निश्चय बुद्धि हैं वह बाप की याद को कभी भूलते नहीं हैं। उनको कहा जाता है सर्व का दुख हर्ता। बच्चे ही पहचानते हैं, अगर सब पहचान लें फिर तो इतने सब मनुष्य कहाँ आकर बैठें। ये तो हो नहीं सकता, इसलिए ड्रामा में युक्ति भी ऐसी रची हुई है।
जो श्रीमत पर चलते हैं वही ऊंच पद पा सकते हैं। वह तो ठीक है, सजाएं खाकर भी शांति धाम अथवा पावन दुनिया में जाएंगे, परंतु ऊंच पद पाने के लिए तो पुरुषार्थ करना पड़ेगा ना। दूसरा, पावन बनने के बगैर पावन दुनिया में कोई जा नहीं सकते हैं। ये जो कहते हैं फलाना ज्योति जो समाया वापस गया, ये तो हो नहीं सकता। जो पहले पहले सृष्टि पर आए हैं लक्ष्मी नारायण, वह भी वापस जा नहीं सकते, तो और कोई कैसे जा सकते हैं। इनके भी अब चौरासी जन्म पूरे हुए हैं, अब जाने के लिए तपस्या कर रहे हैं। सब पुकारते ही हैं एक बाप को, ओ गॉड फादर, ओ लिबरेटर। वह तो गॉड फादर है, दुख हरता है, सुख करता है। कृष्ण आदि और किसी को थोड़े ही पुकारते हैं। क्रिश्चियन हो चाहे मुसलमान हो, सब भगवान को क्या कहकर पुकारेंगे? ओ गॉड फादर। आत्मा बुलाती है अपने फादर को। फादर कहते तब हैं जब समझते हैं हम तो आत्मा हैं। आत्मा भी कोई तो चीज़ है ना। आत्मा कोई बड़ी चीज़ नहीं है, वह तो एक स्टार है और अति सूक्ष्म है। जैसे बाबा है वैसे ही आत्मा का भी स्वरूप है। अब तुम बाप की महिमा करते हो, क्या गाते हैं? वह सच्चित है, ज्ञान का सागर है, आनंद का सागर है। तुम्हारी आत्मा भी उनके समान बनती है। तुम्हारी बुद्धि में अब सारे सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान आ गया है और कोई मनुष्य मात्र में ये ज्ञान है नहीं। सारा भारत, सारी विलायत ढूंढ लो, कोई को भी मालूम नहीं है। आत्मा चौरासी जन्मों का पाठ बजाती है। अब बाबा ने कहा चौरासी लाख तो इम्पॉसिबल है, चौरासी लाख तो हो नहीं सकते। चौरासी लाख जन्मों का कोई वर्णन कैसे करेंगे? बाप कहते तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, हम तुम्हें सुनाते हैं। वे सब सुनते हुए भी पत्थर बुद्धि समझते नहीं कि चौरासी लाख जन्म हो तो सुना ही कैसे सकते हैं। अभी तुम जानते हो हम ब्राह्मण हैं, हमने ही फिर चौरासी जन्म लिए हैं। ब्रह्मा ने भी चौरासी जन्म लिए हैं, विष्णु ने भी चौरासी जन्म लिए हैं। ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा है ना। लक्ष्मी नारायण ही चौरासी जन्म लेकर फिर ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं। ये भी समझने की बात है। बाप कहते हर पाँच हजार वर्ष के बाद आकर मैं तुम बच्चों को समझाता हूँ।
ये पाँच हजार वर्ष का चक्र है। अभी तुमने वर्णों का राज भी समझा है, हम सो का अर्थ भी हमने समझा है। हम आत्मा सो देवता बनते हैं, फिर हम सो क्षत्रिय बनेंगे, फिर हम सो वैश्य, फिर हम शूद्र बनते हैं, फिर इतने इतने जन्म लेंगे, क्योंकि बाबा ने कहा सतयुग में अलग है और त्रेता युग में, हाँ, फिर जैसे ऐसे युग के हिसाब से ही जन्म लेंगे। फिर हम सो ब्राह्मण बनते हैं, ब्राह्मणों का ये एक जन्म है, ये तो तुम्हारा हीरे जैसा जन्म है। बाप कहते हैं ये तुम्हारा उत्तम शरीर है, इससे तुम स्वर्ग का वर्षा पा सकते हो। इसलिए अब और कोई तरफ बुद्धि को भटकाओ मत, ज्ञान अमृत पियो। समझ में भी आता है बरोबर चौरासी जन्म लेते हैं। तुम पहले सतयुग में सतो प्रधान थे, फिर सतो प्रधान बने, फिर चांदी की खाद पड़ती है। एकदम बाबा पूरा हिसाब बताते हैं। अब गवर्नमेंट भी कहती है सोने में खाद मिलाओ, अर्थात उसमें भी मिक्स करो। चौदह कैरेट सोना पहनो। सोने में खाद डालना ये भारतवासी अब सुगन मानते हैं। सोने में मिक्स करना भारतवासी क्या मानते हैं? आप सुगन मानते हैं। शादी कराते तो एकदम सच्चा सोना पहनते हैं। सोने पर भी भारतवासियों का बहुत प्यार है। क्यों? भारत की बात मत पूछो। सतयुग में तो सोने के महल थे, सोने की ईंटें थी। जैसे यहाँ ईंटों की ढेरी लगी रहती, वहाँ फिर सोने चांदी की ढेरी रहती है। ऐसे ही माया मच्छंदर का खेल भी दिखाते। उसने सोने की ईंटें देखी तो सोचा ले जाता हूँ। नीचे उतरा तो देखा कुछ भी नहीं है। कुछ ना कुछ बात लगती है, बच्चियाँ समझती। अब हम फिर से स्वर्ग में जाते हैं। फिर अगर पति आदि तंग करते तो बेचारी अंदर में रोती है कि कब हम सुखधाम में जाएंगे, कि बाबा अब तो जल्दी करो। बाप कहते बच्चे जल्दी कैसे करूं, पहले तुम योग बल से अपना किचड़ा तो निकालो, योग की यात्रा पर रहो। बाबा बच्चों को धीरज देते हैं, पुकारते भी हो हे पतित पावन आओ, गाते भी हैं सर्व का सदगति दाता तो एक है। बाबा कहते ये तो यहाँ की ही बात है।
अघासुर, बकासुर, ये सब बातें इस संगम समय की हैं। ये तो है ही आसुरी दुनिया। तो बाप समझाते हैं, मैं कलप कलप संगम पर आता हूँ। अब सारा झाड़ झट जड़ीभूत अवस्था को पाता है। तुम जानते हो सतयुग में हर चीज़ कैसी होगी, सतो प्रधान होगी। यहाँ इतने पंछी जानवर आदि हैं, ये सब इतने वहाँ पर नहीं होंगे। बड़े आदमियों के पास अच्छी सफाई रहती है, उन्हों के रहने का स्थान, फर्नीचर आदि बहुत अच्छा होता है। तुम भी इतने ऊंच देवताएं बनते हो, वहाँ ऐसी कोई छीछी चीज़ें रहेंगी नहीं। यहाँ तो मच्छर आदि अनेक प्रकार की बीमारियाँ, कितनी गंदगी रहती है। गांवड़ों में इतना गंद नहीं रहता है। बड़े बड़े शहरों में बहुत गंदगी रहती, क्योंकि बहुत मनुष्य हो गए हैं। वहाँ तो रहने की भी जगह नहीं है। तुम सारे विश्व के मालिक बनते हो ना। मनुष्य गाते हैं घट ही में ब्रह्मा और घट में ही विष्णु और घट में ही नौ लाख तारे। हाँ, ये इस विश्व की बात चल रही है। ब्रह्मा सो फिर विष्णु बन जाएंगे। विष्णु के साथ सितारे, बाबा ने कहा आत्मा सितारे, वो भी क्या बनेंगे? देवी देवता ही बनेंगे। सतयुग में ये सब देवता बन जाएंगे। तो इतने थोड़े ही होते हैं। झाड़ पहले छोटा होता फिर वृद्धि को पाता है। सतयुग में तो बहुत थोड़े होंगे, मीठी नदियों के ऊपर रहते होंगे। यहाँ तो नदियों से बहुत कैनाल्स निकलते हैं, माना बहुत सारी नहरें निकलती हैं। वहाँ नहरें आदि थोड़े ही होती हैं। मुट्ठी जितने तो मनुष्य होंगे, बहुत थोड़े मनुष्य होंगे। इतने के लिए गंगा जमुना तो है ही, उन नदियों के आसपास रहेंगे। पांच तत्व भी देवताओं के गुलाम बन जाते हैं। कभी भी बेकायदे बरसात नहीं पड़ेगी, कभी नदी उछल नहीं खाएगी, क्योंकि नाम ही है स्वर्ग, फिर तो क्या है। अब कहते हैं स्वर्ग की आयु तो इतने लाख वर्ष है। अच्छा भला वहाँ कौन राज्य करते थे ये तो बताओ। कितने कपोड़े लगाते रहते हैं। तुम जानते हो हम कल्प पहले मुआफिक ये पाठ बजा रहे हैं। रुद्र ज्ञान यज्ञ में अनेक प्रकार के असुरों के विघ्न पड़ेंगे। फिर मनुष्य समझते हैं असुर लोग ऊपर से गंध गोबर आदि डालते थे, परंतु बाबा ने कहा ऐसा तो नहीं होता। तुम देखते भी हो कितने विघ्न पड़ते हैं, अबलाओं पर कितने अत्याचार होते हैं, तब तो पाप का घड़ा भी भरेगा ना।
बाबा कहते हैं, थोड़ा तो सहन करना ही पड़ेगा। तुम अपने बाप और वर्षे को याद करते रहो। मार खाने के समय भी बुद्धि में ये याद करो शिव बाबा को। तुमको तो बुद्धि में ज्ञान है, किसी को फांसी पर चढ़ाते तो पादरी लोग कहते हैं, गॉड फादर को याद करो। ऐसे कभी नहीं कहेंगे कि क्राइस्ट को याद करो। इशारा तो गॉड के लिए ही करते हैं, वे इतना लवली है। सब उनको पुकारते हैं, आत्मा ही पुकारती है ना। अब देही अभिमानी बनने में तो बड़ी मेहनत है। तिरसठ जन्म तुम देह अभिमान में रहते हो। अभी इस एक जन्म में वह आधा कल्प की आदत को मिटाना है। तुम जानते हो देही अभिमानी बनने से हम स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे। कितनी ऊंच प्राप्ति है तो रात दिन इस कोशिश में रहना पड़े। मनुष्य धंधे आदि के लिए कितनी मेहनत करते हैं। आमदनी में मनुष्य को कभी भी झुटका या उबासी नहीं आती है। बाबा क्या कह रहे हैं, जब मनुष्य कमाई करता है तो झुटका या उबासी नहीं आएगी, क्योंकि आमदनी है। पैसे की बहुत खुशी रहती है, फिर थकने की भी बात नहीं रहती है। बाबा भी अनुभवी है ना। रात को स्टीमर्स आते थे तो आकर माल खरीद करते थे। जब तक ग्राहक की जेब खाली ना करे तब तक उनको छोड़ते नहीं थे। बाबा ने रथ भी पूरा अनुभवी लिया है, इसने सब अनुभव किया है। देखो गावड़े का छोरा भी था, दस आने मन अनाज बेचता था। ये बाबा की बात कर रहे हैं, ब्रह्मा बाबा की। अभी तो देखो विश्व का मालिक बनते हैं। एकदम गावड़े का था, फिर चढ़ गया तो एकदम जवाहरात के धंधे में लग गया। बस जवाहरात की बात थी, वह ये फिर है सच्चे जवाहरात। बाबा क्या समझा रहे हैं, वो तो दूसरे जवाहरात की बात थी और ये तो ज्ञान रत्नों की जवाहरात की बात है। ये होता है रॉयल व्यापार। बाबा बहुत अनुभवी है। बाबा वाइस रेस वाइस राय आदि के घर में ऐसे जाते थे जैसे कि अपना घर हो। ब्रह्मा बाबा के लिए कह रहे हैं कि वो तो ऐसे जाते थे। इनको फिर कहा जाता है अविनाशी ज्ञान रतन। जितना ये बुद्धि में धारण करेंगे इससे तुम पदमपति बनेंगे। शिव बाबा को कहा जाता है सौदागर रत्नागर। उनकी महिमा भी गाते फिर कह देते हैं सर्वव्यापी है। महिमा के साथ फिर इतनी ग्लानि करते हैं, कैसी हालत हो गई है भक्ति मार्ग की। बाप कहते जब भक्ति पूरी होती है तब भक्तों का रक्षक भगवान आते हैं।
बहुत भक्ति कौन करते ये भी सिद्ध हो जाता है। सबसे जास्ती भक्ति तो तुम करते हो। वही यहाँ आकर पहले पहले ब्राह्मण बनते और बाप से वर्षा लेते हैं, फिर से पूज्य बनते हैं। रावण ने पुजारी बनाया, बाप तुम्हें पूज्य बनाते हैं। ये है भगवानुवाच। भगवान तो एक है, दो तीन भगवान तो होते नहीं हैं। गीता भी भगवान की गाई हुई है। शिव भगवानुवाच के बदले कृष्ण का नाम फिर ठोक दिया है, तो कितना फर्क हो गया है। ड्रामा अनुसार फिर भी गीता का नाम ऐसे ही बदलना है। फिर बुलाते भी हैं, हे पतित पावन आओ। बाप तो हम बच्चों को पावन बनाते हैं, रावण हमको पतित बनाते हैं। तो समझने की कितनी बुद्धि चाहिए। बाबा क्या कह रहे हैं, समझने के लिए कितनी बुद्धि चाहिए। श्री मत श्रेष्ठ से श्रेष्ठ मत तो एक ही बाप की है। ये लक्ष्मी नारायण स्वर्ग के मालिक बाप की मत से ही बनते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाबा को नमस्ते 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 जी। गुड मॉर्निंग बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार है, इस एक जन्म में तिरसठ जन्मों के पुराने देह अभिमान की आदत मिटाने की मेहनत करनी है। इस एक जन्म में तिरसठ जन्मों के पुराने देह अभिमान की आदत मिटाने की मेहनत करनी है। देही अभिमानी बन स्वर्ग का मालिक बनना है। इस हीरे तुल्य जन्म में इस बुद्धि को भटकाना नहीं है। सतो प्रधान बनना है। अत्याचारों को सहन कर बाप से पूरा वर्षा लेना है। और आज का वरदान है सोचना, बोलना और करना तीनों को समान बनाने वाले सर्वोत्तम पुरुषार्थी भव। सोचना, बोलना और करना तीनों को समान बनाने वाले सर्वोत्तम पुरुषार्थी भव। सभी शिक्षाओं का सार है, कोई भी कर्म से देखने, उठने, बैठने, चलने, सोने से फरिश्ता दिखाई दे। हम बाबा की सभी शिक्षाओं का क्या सार है कि कोई भी कर्म करें तो उसमें बाबा ने कहा चाहे हमारा देखना हो, चाहे उठना हो, चाहे बोलना हो, चाहे सोना हो, चलना हो, सबसे फरिश्तापन दिखाई दे। हर कर्म करने में अलौकिकता हो, कोई भी लौकिकता कर्म या संस्कारों में ना हो। सोचना, करना, बोलना सब समान हो। जैसा हम सोच रहे हैं या जो हम सोच रहे हैं, जो हम कर रहे हैं या बोल रहे हो, वो एक जैसा हो। ऐसे नहीं कि सोचते तो ये थे कि ये ना करें लेकिन कर लिया। जब तीनों ही एक समान और बाप समान होंगे तब कहेंगे श्रेष्ठ व सर्वोत्तम पुरुषार्थी। स्लोगन है, जिम्मेवारी उठाना अर्थात एक्स्ट्रा दुआओं का अधिकारी बनना। जिम्मेवारी उठाना अर्थात एक्स्ट्रा दुआओं का अधिकारी बनना। ओम शांति।